अब तक आप एक ट्रेनी के रूप में काम करते हैं, आपको लगता है कि एक शेल्टर है, एक प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट में आप काम कर रहे हैं, आपको लगता है कि गलती करेंगे तो साथी भी है संभालेगा, आपके ट्रेनिंग देने वाले लोग हैं वो भी संभाल लेंगे, लेकिन रातों रात स्थिति बदल जाएगी। जैसे ही यहां से आप बाहर निकलोगे आप प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में नहीं होंगे। सामान्य मानवी आपको नए हो, अनुभव अभी हुआ नहीं है, कुछ नहीं समझेगा। वो तो ये समझेगा कि भाई आप तो यूनिफॉर्म में हैं, आप तो साहब हैं, मेरा ये काम क्यों नहीं हो रहा है, अरे आप तो साहब हैं, आप ऐसे कैसे करते हो। यानी आपकी तरफ देखने का नजरिया बिल्कुल बदल जाएगा। ऐसे समय आप किस प्रकार की अपने आप को कैसे प्रस्तुत करते हैं, कैसे आप अपने आप को वहां से कार्यरत करते हैं, इसको बहुत बारीकी से देखा जाएगा। मैं चाहूंगा कि आप इसमें शुरू के कालखंड में जितने ओवर कॉन्शियस रहे जरूर रहें, क्योंकि first impression is last impression. अगर आपकी एक छवि शुरू में ऐसी बन गई कि भाई ये तो इस प्रकार के अफसर हैं, फिर आप कहीं पर भी ट्रांसफर करोगे वो आपकी छवि आपके साथ ट्रैवल करती जाएगी, तो आपको उसमें से बाहर आने में बहुत समय जाएगा। आप बहुत केयरफुली ये कोशिश कीजिए। दूसरा, समाज व्यवस्था का एक दोष रहता है। हम भी जब चुन करके दिल्ली में आते हैं तो दो चार लोग हमारे आसपास ऐसे ही चिपक जाते हैं, पता ही नहीं होता ये कौन है, और थोड़े ही दिन में सेवा करने लग जाते हैं। साहब गाड़ी की जरूरत है तो बता देना, व्यवस्था कर दूंगा, पानी की जरूरत है तो बोलिए साहब, ऐसा करो अभी तो आपको खाना नहीं होगा, ये भवन का खाना अच्छा नहीं है, चलिए मैं नजदीक में यहाँ खाना है मैं ले आऊं क्या। पता ही नहीं होता ये सेवादार कौन आ जाते हैं। आप भी जहां जाएंगे जरूर ऐसी एक टोली होगी जो शुरू में आपको भी जरूरत होती है कि क्योंकि नए हैं, इलाका नया है, और अगर उस चक्कर में फंस गए तो फिर निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आप कष्ट हो शुरू में तो कष्ट, नया इलाका है तो नया इलाका, अपनी आंखों से, अपने कान से, अपने दिमाग से चीजों को समझने का प्रयास कीजिए। शुरू में हो सके तो अपने कान को फिल्टर लगा दीजिए।
आपको लीडरशिप में सक्सेस होना है तो शुरू में आपके कान को फिल्टर लगा दीजिए। मैं ये नहीं कहता हूं कान को ताला लगाइए, मैं फिल्टर लगाने के लिए कह रहा हूं। इससे क्या होगा कि जो जरूरी चीजें हैं, जो आपकी कैरियर के लिए, आपकी ड्यूटी के लिए, एक इंसान के नाते, वो फिल्टर की हुई चीजें जब आपके दिमाग में जाएगी, आपको बहुत काम आएगी। सारा कूड़ा कचरा, वरना तो आप देखिए कोई भी जाता है तो लोग उसको एक डस्टबिन मान लेते हैं, और जितना बड़ा आदमी उतना बड़ा डस्टबिन मानते हैं, और कूड़ा कचरा फेंकते ही चले जाते हैं, और हम भी उस कूड़े कचरे को संपत्ति मान लेते हैं। हम अपने मन मंदिर को जितना साफ रखेंगे उतना फायदा होगा। दूसरी एक विषय, क्या कभी हमने अपने थाने के कल्चर को बल दिया है क्या? हमारा थाना एक सामाजिक विश्वास का केंद्र कैसे बने, उसका एनवायरनमेंट। आज थाना देखिए, स्वच्छता का अभाव होता है, ये ठीक है, कुछ इलाकों में थाने बहुत पुराने हैं, जर्जरित हैं, मैं जानता हूं, लेकिन साफ सुथरा रखना तो कोई मुश्किल काम नहीं है। हम तय करें कि मैं जहां जाऊंगा, मेरे हाथ के नीचे 50, 100, 200 जो भी थाने होंगे, उसमें ये 12-15 चीजें मैं कागज पे तय करूंगा, ये बिल्कुल पक्का करके रहूंगा। व्यक्ति को मैं बदल पाऊं ना बदल पाऊं, मैं व्यवस्था को बदल सकता हूं, मैं एनवायरनमेंट को बदल सकता हूं। क्या आपकी प्रायोरिटी में ये चीज हो सके? और आप देखिए, फाइलें कैसे रखना, चीजें कैसे रखना, कोई आए तो कैसे बुला, बुलाना, बिठाना, इन छोटी छोटी चीजों को आप कर लीजिए। कुछ पुलिस के लोग जब नए ड्यूटी पर जाता है तो उनको लगता है कि मेरा रौब पहले मैं दिखा दूं, लोगों को मैं डरा दूं, मैं लोगों में एक अपना हुक्म छोड़ दूं, और जो एंटी सोशल एलिमेंट हैं वो तो मेरा नाम से ही कांपने चाहिए। ये जो सिंघम वाली फिल्में देख करके जो बड़े बनते हैं, उनके लिए दिमाग में ही भर जाता है, और उसके कारण करने वाले काम छूट जाते हैं। आप, आपके हाथ के नीचे अगर 100 लोग, 200 लोग हैं, 500 लोग हैं, उनमें क्वालिटेटिव चेंज कैसे आए, एक अच्छी टीम कैसे बने, आपकी सोच के अनुसार अच्छा, आप देखिए आपको देखने का तरीका बदल जाएगा। सामान्य मानवी पर प्रभाव पैदा करना है कि सामान्य मानवी में प्रेम का सेतु जोड़ना है, तय कर लीजिए।
अगर आप प्रभाव पैदा करेंगे तो उसकी उम्र बहुत कम होती है, लेकिन प्रेम का सेतु जोड़ेंगे तो आप रिटायर्ड हो जाएंगे, तब भी जहां आपकी पहली ड्यूटी रही होगी वहां के लोग आपको याद करेंगे कि 20 साल पहले ऐसा एक नौजवान अफसर हमारे यहाँ आया था, भाषा तो नहीं जानता था, लेकिन जो उसका व्यवहार था लोगों के दिलों को जीत लिया था। आप एक बार जन सामान्य के दिल को जीत लेंगे, बदल जाएगा।